Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
खोड़ा में दहशत का माहौल लगातार बना हुआ है। सबकी नज़र जर्जर बिल्डिंगों पर बनी हुई है। गाजियाबाद में बिल्डिंग गिरने का सिलसिला जारी है। एक के बाद एक बिल्डिंग गिरने के मामले रोज सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर स्थानीय पुलिस प्रशासन सतर्क है और ऐसी संदिग्ध बिल्डिंगों को खाली कराया जा रहा है जो खराब स्थिति में है। खोड़ा में एसडीएम के सहयोग से नगर निगम के अधिकारियों ने करीब चौहत्तर ऐसी बिल्डिंगों को खाली कराने का नोटिस जारी किया है जो जर्जर स्थिति में नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं कि जिस तरह से प्रशासन लोगों से मकान खाली करा रहे हैं, ये तस्वीर साफ बता रही है कि हादसा किसी भी वक्त हो सकता है। कहीं पानी भरने से बिल्डिंग धंस रही है तो कहीं मकानों में दरारें आ गई हैं। अगर ऐसे समय में पुलिस प्रशासन और नगर निगम की टीम ऐसे काम को कर रही है तो ये सही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर ये लोग बरसात के इस मौसम में जाएं तो जाएं कहाँ। दिल्ली एनसीआर में घटना घटने के बाद अब पुलिस प्रशासन सचेत हो चुका है और आने वाली घटनाओं से बचने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहा है और कई बिल्डिंगों को ऐसा चिन्हित किया है जो संदिग्ध हालात में हैं। सर, कितनी बिल्डिंगों को ऐसे चिन्हित किया गया है?
अभी हमारे एसडीएम साहब ने अपनी टीम के अनुसार चौहत्तर बिल्डिंग चिन्हित किए हैं, जो नगर पालिका की टीम है। उनके साथ हमने पीएसी पुलिस बल लगाया है और उन बिल्डिंगों को खाली करा करके सी, सील किया जा रहा है और वहाँ के जो रहने वाले निवासी उनको बोला गया है कि आप अपने रिश्तेदारी में रहिए। यदि आपकी रिश्तेदारी में रहने की व्यवस्था नहीं है तो हमें बताइए, हम आपकी धर्मशाला और जो भी हमारे पास सरकारी सुविधाएँ या पब्लिक के सहयोग से सुविधाएँ होंगी वहाँ पर हम उन लोगों को ठहराने की व्यवस्था की जाएगी।
जिस तरह से कहा कि लोगों का प्रश्न था कि हम लोग ऐसी भरी बारिश में अपने आशियाने को उजाड़ कर कहाँ जाएं, कहाँ हमारा बसेरा होगा, तो पुलिस प्रशासन की तरफ से और एसडीएम साहब की तरफ से बारात घर या किसी धर्मशाला में रुकने की व्यवस्था भी कराई गई है। कैमरामैन अनीस के साथ मैं Satyendra Sharma, expose India, Delhi NCR, Khoda.